हेलो फ्रेंड्स, यदि किसी व्यक्ति ने GSTR3B को फाइल करते हुए कोई गलती कर दी है, क्या वह उसे रीसबमिट कर सकता है? फ्रेंड्स, इसके ऊपर हाई कोर्ट ने एक जजमेंट इशू की है जिसमें कि रीसबमिशन को अलाउ किया गया है, जिसके बारे में कि हम इस न्यूज़ में स्टडी करेंगे। फ्रेंड्स, इस केस में टैक्स पेयर के द्वारा अगस्त 2017 से दिसंबर 2017 के लिए GSTR3B को फाइल किया गया और उसके बाद GSTR 1 को फाइल किया गया। फ्रेंड्स, जब GSTR 1 को फाइल किया गया तो आउटवर्ड सप्लाई को इंटर स्टेट सप्लाई में रिपोर्ट कर दिया गया था, जबकि इंट्रा स्टेट सप्लाई थी यानी कि विद इन द स्टेट. इस प्रकार रिसिपिएंट को इनपुट टैक्स क्रेडिट IGST का मिल रहा था, जबकि उसे CGST और SGST का इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलना चाहिए था। फ्रेंड्स, इस केस में जैसे ही टैक्स पेयर को इसके बारे में पता चला तो उसने GST डिपार्टमेंट को इसके बारे में इन्फॉर्म किया, लेकिन उसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी गई ट्वेल्थ अगस्त 2019 को, क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 के बाद इसके लिए कोई भी अमेंडमेंट नहीं की जा सकती थी GST Portal पर। फ्रेंड्स, इसके बाद टैक्स पेयर के द्वारा हाई कोर्ट में रिट पिटीशन डाली गई। हाई कोर्ट ने देखा कि GST एक्ट में सेक्शन 39 ये कहता है कि जब GSTR 1 में आउटवर्ड सप्लाई अपलोड कर दी जाती है तो वह रिसिपिएंट के GSTR 2A में दिखाई देती है। यदि कोई मिसमैच होता है GSTR 1 और GSTR 2A में तो उस केस में रिसिपिएंट नोटिफाई कर सकता है GSTR 1A के द्वारा, लेकिन GSTR 1A को अभी तक नोटिफाई नहीं किया है, जिसकी वजह से कि GST एक्ट के अंतर्गत जो स्टैट्यूटरी प्रोसीजर दिया गया है वो अभी तक अवेलेबल नहीं है। इस प्रकार फ्रेंड्स, इस केस में पिटिशनर के द्वारा जो गलती की गई है वो जानबूझकर नहीं की गई थी कि उसे GST एक्ट के अंतर्गत कोई बेनिफिट मिले, बल्कि जैसे ही पिटिशनर को इसके बारे में पता चला उसने इमीडिएटली हाई कोर्ट में रिट पिटीशन लगाई ताकि रिसिपिएंट को इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल सके। फ्रेंड्स, इस केस में हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया कि इस केस में जो गलती की गई है वो जानबूझकर नहीं की गई है। इसके अलावा GST Portal पर GSTR 1A और GSTR 2A की अमेंडमेंट को भी अभी तक अलाउ नहीं किया गया है, इसलिए टैक्स पेयर को यह अलाउ किया गया है कि वो GSTR 3B के एनेक्सचर को दोबारा से रीसबमिट कर सकता है ताकि जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है CGST, SGST और IGST का वो सही से डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके। फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको ये न्यूज़ पसंद आई होगी। कृपया लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसका लिंक इस न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आप हमें टेलीग्राम ऐप पे ज्वाइन कर सकते हैं CA satbir singh taxheal के नाम से, ताकि आप मोबाइल पर ही GST और इनकम टैक्स के रेगुलर अपडेट प्राप्त कर सकें।